नमस्कार, मैं हूं सौरभ बोरासी, आप सभी का स्वागत है fish farming in low cost में। काफ़ी probiotic को लेके जो होममेड probiotic है उसको लेकर बहुत सारे क्वेश्चन थे कि होममेड जो probiotic बना है वो कैसे बना है। आ, आप अगर मेरे चैनल पे जाएंगे और उस पर probiotic part one, biofloc probiotic part one से लेके पार्ट शायद इलेवन तक है या ट्वेल्व तक है, उसे देखेंगे तो प्रोसेस आपको दिखेगी कि किस तरीके से probiotic जो है मैंने बनाने की कोशिश करी है, जिसका मैं ट्रायल अभी कर रहा हूँ। अभी जो मैंने probiotic जो मैंने डाला है अभी सीमेंट टैंक के जो प्रोसेसिंग चल रही है हमारी, वो ये वाला probiotic है। इस probiotic को मैंने बनाया है और इस probiotic को मैंने गुड़, ईस्ट ईस्ट पाउडर, पानी और दही देकर बनाया था। बस ये चार चीज़ें लगी मुझे, जो कि मैंने वीडियो में भी आप देख लेंगे। जो दही को मैंने यूज़ किया था, एक्चुअल में उस दही को मुझे यूज़ मैंने बहुत मजबूरी में आके किया था वो, जबकि मुझे करना था लैक्टोबैसिलियस ग्रुप का जो लैक्टोबैसिलियस जो आप उसको बोलेंगे बैक्टीरिया, हाँ बैक्टीरिया, उसे यूज़ करना था मुझे, लेकिन वो मुझे मिला नहीं था। वो याकूत में मिलता है, लेकिन याकूत जो था वो मुझे मिला ही नहीं, इसलिए मैंने उसे करके एक नए तरीके से मैंने सोचा कि इसमें भी बना के देखा जाए। बाकी वो दही की जगह मैंने तो दही मिलाया था, लेकिन उसके बाद मैंने कुछ पार्ट में दिखाया है कि चावल का पानी और दूध को मिलाकर एक साथ बॉटल में रखने पे जो फट जाता है दूध, उसके बाद जो पानी निकलता है, जो क्रीम कलर का पानी होता है, वो होता है लैक्टोबैसिलियस। तो उसको सबसे पहले अगर जैसे याकूत नहीं मिलता है या आपके पास कोई probiotic भी नहीं है लैक्टोबैसिलियस वाला, तो आप चावल को धोकर कोई भी चावल ले लीजिए आप, जो विदाउट केमिकल कुछ भी उसमें पॉलिश वगैरह कुछ ना हो, बिल्कुल ऑर्गेनिक हो, आप उसे लीजिए और करीबन उसको पंद्रह मिनट उसको धोइए चावल को। चावल को अलग निकाल दीजिए, धुला हुआ जो पानी है चावल का वो हमारे काम का है तुरंत में, उसको आप बॉटल में भरकर एयर टाइट करके आप रख दीजिए तकरीबन पाँच दिन। पाँच दिन के बाद आप जो है उसको देखेंगे कि वो एयर टाइट हो चुका होगा, जो बॉटल है वो एयर टाइट हो गई होगी। उसको फिर आपको दूध में, कच्चा दूध हो ना, पका हुआ ना हो दूध, उस कच्चे दूध में आप उसे मिलाकर उसको रख दीजिए, बॉटल को पैक करके बिल्कुल, फिर उसे खोलने की ज़रूरत नहीं है। आप पैक करके भी रख सकते हैं या फिर ओपन रख के ऊपर मतलब कुछ ऐसा लगा दीजिए, जैसे कि हम टिश्यू पेपर लगाते हैं, टिश्यू पेपर या कपड़ा रख दीजिए और उसके बाद उसे तकरीबन पाँच दिन के आसपास उसे रहने दीजिए। और फिर देखिएगा आप चार से पाँच दिन में वो दूध जो है वो फट जाएगा। फटने के बाद जो निकलेगा लैक्टोबैसिलस, वो हमारे काम का है, उसे आप लीजिए और जो मैंने गुड़, ईस्ट, पानी और फिर वो जो लैक्टोबैसिलस वाला पानी है उसे मिलाइए। मैंने तो दही मिलाया था और दही मिलाने के बाद में ही मैंने ये उसका सब्स्टिट्यूट निकाला, ये बनाया, जो कि मेरे मित्र जो हैं, जो कि काफ़ी रिसर्च करते हैं बहुत ज़्यादा, उन्होंने मुझे बताया था कि इस तरीके से आप लैक्टोबैसिलस बनाइए और फिर डाल दीजिए। तो ये जो लैक्टोबैसिलस है वैसे भी आपको बनाना ही होगा, जो भी बायोफ़्लोक फार्मिंग करना चाहते हैं। इसके बहुत सारे यूज़ हैं। ये जो लैक्टोबैसिलस है इसके बहुत सारे यूज़ हैं। आपको फीड जो आप खिलाओगे, फ्लोटिंग फीड, उसे भी आपको फर्मेंट करना होगा। आप ये नहीं है कि बायोफ़्लोक में हम जो फ्लोटिंग फीड आता है उसको हम डायरेक्ट डाल देंगे, ऐसा नहीं होगा। फीड को फर्मेंट करना होगा। इसी तरीके से ये जो बना लिया है ये वही पानी है, चावल और दूध से फटा हुआ। इसमें मैंने मोलासेस, जो कि मोलासेस तो मिलता नहीं, मिला नहीं था, बाकी गुड़ को मैंने गर्म करके ठंडा करके फिर इसमें मिला दिया था ताकि जो बैक्टीरिया है वो ग्रो कर सके और बढ़े। तो ये बना बैक्टीरिया और ये जो रखा हुआ है इसमें हम तकरीबन पाँच एम एल ये वाला बैक्टीरिया और एक लीटर पानी में मिक्स करके हमें चार लीटर, सॉरी चार लीटर नहीं, चार किलो आ, हमारा जो ये रहेगा फ्लोटिंग फीड, उस उसको मिक्स करना है। एक लीटर से थोड़ा कम भी ले सकते हैं पानी। पानी की मात्रा उस पर डिपेंड करती है कि आपको अपने हिसाब से देखना है कि सिर्फ ये जो है बैक्टीरिया जो है ये सारे फीड पे चिपक जाए, ऐसा ना हो कि बिल्कुल जो हम फ्लोटिंग फीड है वो बिल्कुल नरम होके फूल जाए, ऐसा नहीं होना चाहिए। आप इसे इतना ही रहने दीजिए कम, ताकि वो बढ़िया से इस तरीके की जो बकेट वगैरह आएगी इस तरीके की बकेट में आप उसे मिलाइए और रख दीजिए अगले छः घंटे, सात घंटे, बारह घंटे के लिए, और फिर आप उसे दो दिन तक वो फीड जो है वो आप यूज़ कर सकते हैं। चार किलो जो मैंने बताया है वो चार के जी अगर आपका दो दिन के अंदर यूज़ हो जाता है फीड तो डालिए, अदरवाइज़ आप अगर आपका एक किलो यूज़ है तो आप सिर्फ एक एम एल इसका यूज़ कीजिए, वो भी सौ डेढ़ सौ एम एल पानी के साथ मिक्स करके फिर फीड को फर्मेंट कीजिए और फिर दीजिए। अपने फीड की जो कंजम्पशन है, कंज्यूम करने की फ़िश की क्षमता जो है उस हिसाब से आप रखिए फीड की क्वांटिटी। और जब आप इस तरीके की बकेट में रखेंगे मिला के, तो इसको एयर टाइट करके पैक करके रखिएगा। और ध्यान दीजिएगा कि जब आप ये करेंगे और जैसे ही ओपन करेंगे बाल्टी को, तो उसमें से फ्रेगनेंस, अच्छी खुशबू आनी चाहिए। और ये भी जो है जब मैं इसे खोलता हूँ तब ये खुशबू बहुत अच्छी देता है। ये जो बैक्टीरिया है प्लस इसमें जो गुड़ मिला हुआ है, तो ये हमेशा ध्यान रखिए बदबू नहीं हो इसमें, इसमें खुशबू हो, तो खुशबू जो रहेगी तो वही सही होगा। अब जो था दूसरा वाला, ये जो मैं बनाया ईस्ट को पानी में डाल के, तो इसमें दोबारा से मैं सोच रहा था कि फेस बनेगा, लेकिन ये देखिए फॉर्म नहीं बना। लेकिन हाँ पहले दिन ज़रूर बना था, लेकिन अभी नहीं बना। ये देखिए इसमें सॉलिड जो है वो जम जाता है नीचे। तो मैंने जो हमारे इंडिया के बाहर जो मित्र हैं, जो जिनके गाइडलाइन में मैं करता हूँ, तो उनसे मैंने दो बार बोला कि एक बार तो ये फेस बन नहीं पाया, अब दूसरी बार जो है वो फिर नहीं बन पाया, तो क्या कारण है? तो उन्होंने कहा है कि कुछ पानी का इशू होगा, लेकिन उसका तरीका ये है कि आप फेस नहीं बना कोई दिक्कत नहीं, आप ये चेक कीजिए, ये बॉटल जो है इसको जब से ही ये एयर टाइट बंद थी, अगर ये बॉटल फूल गई हो, फूल इन द फूल गई मतलब कि अगर बहुत टाइट हो गई, ये दब नहीं रही हो, तो इसका मतलब ये काम का है। जैसे कि ये देखिए ये दब रही है, लेकिन ये देखिए इसे बहुत ताकत लगाने के बाद भी ये दब नहीं रही है। हालांकि ये मोटा प्लास्टिक है लेकिन फिर भी ये दब जाता है, ये दबेगा नहीं।
ये बिल्कुल टाइट हो चुका है। इसका मतलब कि ये जो है बैक्टीरिया बैच नंबर टू ये भी तैयार है। अब इसका क्या यूज़ है मैं नेक्स्ट वाले वीडियो में बता दूंगा कि इसको भी मोलेसेस के साथ ही मिक्स करके रखना होगा हमें। इसका जितना भी मान लीजिए इसका सौ में सौ एम एल है ये, तो हमें तीन सौ एम एल मोलासेस को मिक्स करके रखना होगा। लेकिन उसमें सावधानी क्या रखनी है ये मैं उस वीडियो नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा जब मैं इसे रखूंगा लाइव। अभी मैं नहीं रख पा रहा रखूंगा, इसीलिए मैं नहीं बता रहा हूँ। अभी एक दो दिन और मैं चाह रहा हूँ कि ये रह जाए, उसके बाद मैं करूँगा। तो उसकी सावधानी ये रहेगी कि इसमें ऑक्सीजन जो है, ऑक्सीजन जो ज़्यादा नहीं रहनी चाहिए। इसमें जब निकालेंगे और दूसरी बॉटल में डालेंगे तो बिल्कुल ही जल्दी से बंद होगी, ऑक्सीजन बिल्कुल नहीं जाना चाहिए। तो ये बैच नंबर सेकंड है, तो कंफ्यूज नहीं होइएगा। और ये लैक्टोबैसिलियस है, ये हर कहीं काम आ सकता है। इसको हम probiotic बनाने में भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें हम मदर कल्चर बना सकते हैं, केला, अंडा, बनाना, सॉरी केला, अंडा और पाइनएप्पल, विटामिन सी और यीस्ट मिला के इस इससे हम बना सकते हैं अपना खुद का probiotic. अभी जो एक probiotic बना, probiotic बनाने के बहुत सारे तरीके हैं, कोई एक probiotic बनाने का तरीका नहीं है। ये होममेड probiotic के तरीके हैं, तो आप कभी कंफ्यूज मत होइएगा। मेरे पास पहला जो probiotic बना है वो ये है, जिसमें मैंने चार चीज़ मिलाई है। चौथी चीज़ जो थी वो दही था, लेकिन आप दही मत मिलाइएगा, आप ये वाला मिलाइएगा। इसको बनाने के लिए आपको दूध चावल का घोल बना के, मतलब वो आप वीडियो देख लेना तो आपको पता चल जाएगा कि ये कैसे बनेगा। इसमें मैंने मोलासेस मिलाया है, इसलिए ये कलर ऐसा है। अब ये हो गया दूसरा probiotic बैक्टीरिया। अब ये जो बेच का है ये अलग है, ये एक अलग है। ईस्ट का जो बैक्टीरिया है ये अलग है। इसका क्या यूज़ है मैं आगे बताऊंगा, अभी वीडियो काफ़ी लंबा हो रहा है इसके लिए अभी नहीं बता पाऊँगा, और जब मैं करूँगा जैसे जैसे वो बताते जाऊँगा। बहुत सारे लोग मुझे ये भी बोल रहे हैं कि मैं फ़ोन करके, ईमेल करके कि हमें ट्रेनिंग चाहिए। तो ट्रेनिंग वगैरह जो है वो ट्रेनिंग तो देखिए मैं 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 तो दे ही नहीं सकता, मैं तो एक्सपर्ट नहीं हूँ, मैं तो खुद ये सब चीज़ों की रिसर्च चल रही है अभी। अभी खुद जब तक हम मैं खुद अगर एक कल्चर ना निकाल लूँ, मैं पूरी मुसीबतें क्या प्रॉब्लम आ रही है ये सब नहीं देख लूँ, तब तक मैं कैसे ट्रेनिंग दे सकता हूँ। हाँ ये है कि मैं जो कोशिश कर रहा हूँ ये कोशिशें आप देख सकते हैं। आप कुछ लोग हैं समय की कमी है, बिज़ी रहते हैं या आ, साधन नहीं मिल पाते हैं, चीज़ें नहीं मिल पाती हैं, तो वो प्रयोग नहीं कर पाते हैं। तो ये प्रयोग मैं कर तो रहा हूँ आप सभी के लिए। ये ये सब मत समझिए कि ये मेरा प्रयोग है, ये आप सभी का है।
ये जो सफलता है ये मेरी अकेले की नहीं रहेगी, ये सभी के लिए रहेगी, क्योंकि जो भी मैं करता हूँ बिना कोई छुपाए हर चीज़ आपके सामने रहती है। किसी चीज़ का कोई चार्ज नहीं, कुछ भी नहीं, हर चीज़ फ्री ऑफ कॉस्ट सब कुछ दिखाता रहता हूँ। तो ये आप ही का काम है, मेरा अकेले का नहीं है। तो आप ट्रेनिंग जैसी जो चीज़ें हैं, तो आप ट्रेनिंग इतनी जल्दबाजी मत कीजिए, क्योंकि ट्रेनिंग जो देगा ना, कोई भी ट्रेनिंग आदमी देगा अभी तो इंडिया में जो एक कल्चर निकाल ले, एक बढ़िया कल्चर निकाल ले एक बार, और मैं तो कहता हूँ कि एक साल कल्चर निकाले, क्योंकि बारह महीने बारह तरीके और बारह मौसम, हम बारह मौसम बोल रहा हूँ, चार मौसम, तीन मौसम, तो हर तरीके की क्या-क्या प्रॉब्लम आती है उसको हम कैसे निपटा सकते हैं, तो ये एक वही आदमी बता सकता है जिसने कल्चर किया है पूरा, और फिर बहुत अच्छे से ट्रेनिंग दे सकता है। ट्रेनिंग लेना अच्छी बात है, ट्रेनिंग देना भी अच्छी बात है, उसमें कोई बुराई नहीं है, लेकिन आ, किस तरीके से हमें कब ट्रेनिंग लेना है ये बहुत बड़ी आ, बातें हैं कि हमें किन से ट्रेनिंग लेना है। आप जो भी व्यक्ति एक्सपर्ट हैं, जो बहुत बढ़िया काम करते हैं, बहुत ही अच्छे तरीके से उन्होंने कल्चर निकाले हैं बहुत सारे, आप उनसे ट्रेनिंग लीजिए, कोई समस्या नहीं है। और बाकी हम सब तो हैं ही जो प्रयास कर रहे हैं, आप भी अगर ट्रेनिंग लेंगे तब भी आप भी प्रयास ही करेंगे इस तरीके से। हाँ, ये रहेगा कि आपको ट्रेनिंग जब मिल जाएगा तो आप थोड़ा सा फास्ट प्रयास कर पाएंगे और चीज़ें पता चल जाएगी। अब Probiotic जो है ऐसा है कि रेडीमेड Probiotic भी मिल रहे हैं, लेकिन रेडीमेड Probiotic आप कितने कारगर हैं इनको तो करके ही देखना पड़ेगा। बाकी ये है कि बेसिलियस ग्रुप के जितने भी Probiotic आते हैं जिसमें बेसिलियस ग्रुप के होते हैं, उनसे हम कुछ अपना जो देसी चीज़ें हैं उनको मिला के हम Probiotic बना सकते हैं और फ्लॉक भी डेवलप हो जाएगा। दिक्कत ये नहीं है फ्लॉक बनाना दिक्कत नहीं है, दिक्कत ये है कि आपको जो मछली का चयन है बायोफ़्लोक में कौन सी मछली करना है ये सबसे इम्पोर्टेंट है, ध्यान रखना है। आपको कौन सी मछली, आपके मार्केट में कौन सी मछली है और आप कौन सी मछली बेच सकते हैं, कौन सी मछली को आसानी से आप पाल सकते हैं, ये चीज़ बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ऐसा नहीं है कि देखिए कैटफिश जो होता है, जैसे मांगुर है, मांगुर तो बहुत इजी होता है बायोफ़्लोक में भी पालना और बाहर भी पालना, अर्थ पॉन्ड में भी। मेरे हिसाब से अर्थ पॉन्ड में तो बायोफ्लॉ बायोफ़्लोक से ज़्यादा तेज़ी से मांगुर बढ़ जाता है। तो जो लो वैल्यू फ़िश हैं वो तो मैंने पहले ही मैं मना करता हूँ कि लो वैल्यू फ़िश आप सौ रुपये के अंदर जो फ़िश है उसे आप थोड़ा सा नेगलेक्ट ही कीजिए। सौ रुपये के से जो ज़्यादा की रेट की है मछली जो बिकेगी होलसेल रेट पे, आप उसको करिए ताकि आपको कुछ दो पैसा ज़्यादा मिले, इतनी आप मेहनत करेंगे तो। बाकी सौ रुपये के नीचे वाली मछली में आपको थोड़ा सा लागत थोड़ी बढ़ जाएगी या प्रॉफिट थोड़ा सा बिल कम मिलेगा, तो आप सौ रुपये के ऊपर वाली मछली कीजिएगा। अब कौन-कौन सी मछली करना है, क्या नहीं करना है, तो ये तो हम प्रैक्टिकल के बाद ही बता पाएंगे। हम ऐसे बोल दें कि हाँ ये मछली कर लो, रेहू कर लो, मृगल कर लो, कार्प कर लो, ऐसा हम बोल दें, बोलने में क्या है, लेकिन जब तक हम खुद डिसीजन, जब तक हम खुद प्रैक्टिकल नहीं करेंगे, उसकी ग्रोथ नहीं देखेंगे, हम कैसे बता सकते हैं। हाँ, बोल सकते हैं मछली सारी ज़िंदा रहेगी, बायोफ़्लोक में सारी मछली ज़िंदा रहेगी और सारी मछली बढ़ेगी भी, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि उसका जो ग्रोथ रेट है वो हमें ज़्यादा चाहिए कि जल्द से जल्द वो बढ़े। मान लीजिए बायोफ़्लोक में जो है एक साल लग रहा है कोई मछली को बढ़ने में, मान लीजिए कोई देसी मछली हो गई, रेहू हो गई, कतला हो गई, जो भी हो गई, तो जो मछली हार्डली होती है, और हम उसको अर्थ पॉन्ड में थोड़ा सा आ, कम समय में बढ़ा सकते हैं, ये एक उदाहरण है, कम समय में बढ़ा सकते हैं, तो फिर क्या मतलब है उस मछली को फ्लॉक में, बायोफ़्लोक में करने का। बायोफ़्लोक में हमेशा ये चीज़ देखिएगा आपकी कितने समय में वो बढ़ रही है मछली, अर्थ पॉन्ड से ज़्यादा अच्छी तेज़ी से बढ़ रही है और ज़्यादा अच्छा रेट मिल रहा है, तो बढ़िया है, वो फ़िश को कीजिए। बाकी वीडियो बहुत लंबा हो गया, इतना लंबा मैंने आजकल डिसाइड किया कि ज़्यादा लंबा बनाऊंगा नहीं वीडियो, बिकॉज़ क्या है कि वो लंबे में पूरे में लोग बाग देख नहीं पाते हैं, समय नहीं रहता है, क्योंकि बायोफ़्लोक की झड़ी लग चुकी है, बारिश चालू हो गई है, इतनी ठंड में बायोफ़्लोक हर जगह बारिश ही बारिश हो रही है। <laughs> थोड़ा जोक कर रहा हूँ। बाकी सभी दूर बारिश बारिश से बायोफ़्लोक सड़कों पे, नदियों में सब तरफ बह रहा है, जिसकी वजह से लोग परेशान भी हैं कुछ, क्योंकि वो इतनी उम्मीद से देखते हैं बायोफ़्लोक का कोई वीडियो किसी का आता है, लेकिन फिर देख के किसी किसी का तो मैंने भी एक दो जगह देखा है किसी किसी नए नए का, मैं ये नहीं बोलता कि ना बनाए, वीडियो बनाए अच्छी बात है, लेकिन थोड़ी लॉजिकल भी वाली बात करें, ऐसा नहीं कि सरदर्द होने लगे वीडियो में देख के। ठीक है, इस वीडियो में इतना ही। बाकी अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए। हालांकि ये वीडियो इतना लंबा है कि लास्ट तक शायद ही बहुत कम लोग देख पाएंगे और बहुत कम लोग शेयर कर पाएंगे। बाकी जो भी है आगे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ और नई जानकारी के साथ। नमस्कार, जय हिंद।